हे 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 राधे राधे फैमिली। तो फिर से मैं फुल वीडियो लेकर आ चुकी हूँ और आज भी एक ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ। तो I hope बहुत ही ध्यान से और इस वीडियो को पूरा देखेंगे, मुझे आप पर भरोसा है। तो चलिए इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं। चना दाल लेना है हमें, चने दाल को ओवरनाइट हमें भिगो के रख देना है। फिर आपको इसको अच्छे से धुल के जार में डालना है। उसमें आपको डालना है एक पैकेट दही का आधा आपको हिस्सा इसमें डालना है। फिर बारीक कटा हुआ मिर्ची आप इसको ऐसे ही कैंची से cut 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 ऐसे ही डाल के इसमें जो मैं से जो प्रोसेस मैं कर रही हूँ सेम वही करना है। और सेम प्रोसेस देखने के लिए वीडियो को एंड तक जाना पड़ेगा, ठीक है। समझ आ रहा है ना मैं क्या कह रही हूँ। फिर इसमें अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी, या तो आप जल कह लो, वाटर कह लो, जो भी बोल लो। एंड अब बारी है इसका पेस्ट बनाने की, तो ब्लेंड कर दो। पेस्ट देख सकते हो कितना अच्छे से हमारा ब्लेंड हो चुका है। और इसमें हम खीरा भी ऐड करेंगे। तो खीरे को आपको क्या करना है, बिल्कुल बारीक बारीक कट करना है। जितना बारीक होगा उतना अच्छा टेस्टी बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जितना हो सके बारीक कट करने की कोशिश की है, आप भी ऐसे ही बारीक कट करना। अगर आपके पास और भी सब्जियाँ हो वो आप इसमें डाल सकते हो। मेरे पास उतना अवेलेबल नहीं था, तो क्योंकि मैं रात के टाइम में ये वीडियो बना रही हूँ तो मेरे पास उतना सब्जियाँ नहीं थी, तो मैंने जो एक खीरा था तो मैंने सोचा चलो यही ऐड कर देती हूँ। लेकिन हाँ, अगर आपके पास गाजर हो, मूली हो और भी चीज़ें हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। आपने, आप मत कहना कि मैंने बताया नहीं। फिर जो भी हमने बनाया था पेस्ट, उसको हम क्या करेंगे, एक बर्तन में निकाल लेंगे, ठीक है। आपको जितना क्वांटिटी बनाना हो आप लोग अपना देख लेना कितने लोग खाने वाले हैं। मेरा रात के टाइम है तो आपको पता है कि रात में ज़्यादा खाया नहीं जाता है, तो इसीलिए मैंने बहुत ही कम ही रखा हुआ है, ठीक है। तो इधर मेरा सारा पेस्ट निकल दिए हैं हम लोग। और अब एक एक करके स्टेप बाय स्टेप इसमें क्या डालना है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको इसमें डालना है नमक, ठीक है। और जो भी हमने वो कट किया था कुकुम्बर, वो इसमें हम डालेंगे। बारीक होना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि फटे ना हमारा ढोकला। और फिर हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, ये बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि तभी ढोकला जैसा हमें लगेगा, कलर आएगा। और थोड़ा सा लाल मिर्च आप डाल देंगे, ठीक है। और यहाँ पे मेन चीज़ ढोकला बनाने का जो कि इनो है, इसके बिना अधूरा है ये, तो इसमें हम डाल देंगे एक पैकेट इनो। थोड़ा सा बचा सकते हैं आप लोग क्योंकि ज़्यादा हमें नहीं डालना है, क्योंकि मेरा यहाँ पे देख सकते हो इंग्रेडिएंट भी बहुत कम है, पेस्ट कम है, इसीलिए मैंने आधा ही पैकेट डाला है। आप लोग देख लेना आपका कितना पेस्ट है, उस अकॉर्डिंग आप लोग डाल लेना। फिर आपको क्या करना है, एक कढ़ाई लेना है और उसमें पानी डाल को बॉईल होने देना है। जब अच्छे से हमारा पानी गर्म हो जाए तो आपको ऐसे एक स्टैंड स्टैंड लेना है और उसमें रख देना है। फिर जो भी हमारा पेस्ट वाला कटोरी था वो डाल के ऊपर से बड़ा एक थाली वगैरह जो भी हो वो आप इसे ढक सकते हैं और लगभग आधे घंटे तक इसको हमें वेट करना है। लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे नहीं, वरना जल जाएगा अंदर से, जबकि हमें ऐसा नहीं करना है। तो अभी ढोकला बना रहे तो चाशनी तो होना ज़रूरी है, जैसा आपको पता है। तो इधर हम चाशनी बनाने के लिए कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी लिया है और उसमें डाला है चीनी। अभी चाशनी बन रहा है, तो देख सकते हो कितना सॉफ्ट स्पॉन्जी बन के हमारा रे, रेडी हो चुका है, फ्लफी है बिल्कुल।
तो बस अब चलो आगे का इसका शुरुआत करते हैं। अब हम इसको शेप देंगे, कट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने नाइफ़ ले लिया है और उसको मैं कट करूँगी, ठीक है। I hope आप लोगों को मेरी बातें समझ आ रही होंगी, मैं क्लियर क्लियर आप लोगों को समझा पा रही होंगी ये रेसिपी। तो यहाँ पे मैं ढोकले के शेप दे रही हूँ, कट कर रही हूँ। आपको भी सेम यही काम करना है, तभी खाने में टेस्टी लगेगा बिल्कुल। और मैं सबसे मेन बात बता दूँ, बहुत ही हेल्दी है, घर पर आप बना सकते हो, देख सकते हो कितना प्यारा लग रहा है। अच्छे से ढोकला का शेप आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें तड़का लगाते हैं। तो इसमें मैंने राई डाला है, राई का तड़का लगाएंगे। तो इधर थोड़ा सा जब ये अच्छे से पक जाएगा राई, तो तब हम उसमें डालेंगे ढोकले में। तो चलिए अब इसके ऊपर, ढोकले के ऊपर हम फैला देते हैं। तो इधर हमारा तड़का भी रेड लग के रेडी हो जाएगा। तो बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक like comment share कर देना। बहुत मेहनत लगी है इसमें, गर्मी में रिकॉर्डिंग कर रही हूँ तो उसका फल मिलना चाहिए। तो आप लोग मुझे थोड़ा सा रिस्पांस दिखाएगा। तो ये रहा हमारा चाशनी, और याद रहे चाशनी बहुत पतला होना चाहिए। जो मिठाई वाला चाशनी बनाते हो वो नहीं, बिल्कुल पतला होना चाहिए, इसमें कोई तार नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर ऊपर से हम इसको डाल देंगे चाशनी को। देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आ रहा है ना। आप लोग मुझे कमेंट में बताना देखने में कैसा लग रहा है। मुझे तो सीरियसली बताऊँ बहुत ही प्यारा लग रहा था और खाने का टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है, वो तो आपको बना के ही पता चलेगा। तो लीजिए हमारा बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है और अब खाने के लिए रेडी है। तो I hope आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आई होंगी। तो ऐसी ही मैं डेली रेसिपी लेके आऊँगी, तो आप लोग एक like comment कर देना।